हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। और सुरक्षित रहना आज की ज़िंदगी में बहुत ज़रूरी है, है ना? तो आप सब सुरक्षित रहिए। तो आज की रीडिंग का टॉपिक हमारा यही रहने वाला है कि UNKE DIL MEIN KYA CHAL RAHA HAI, ठीक है? UNKE DIL MEIN KYA CHAL RAHA HAI अभी इस समय, ये हम रीडिंग रखने वाले हैं। और candle wax reading रहेगी, ठीक है? हमारी रीडिंग आज की candle wax reading रहेगी और Tarot card reading भी करेंगे साथ में, लेकिन पहले हम कैंडल वैक्स करेंगे, उसके बाद हम Tarot कार्ड करेंगे। ओके, सो टॉपिक समझ गए हो आप सब। और uh, मैंने आपको कैसे बताया, यानी कि पहले हम कैंडल वैक्स करेंगे, ठीक है? तो उसके लिए मैंने कैंडल यहाँ पे रखी है, येलो कलर की कैंडल। आज हम इसी को जो है यूज़ करने वाले हैं, ठीक है? सो आपको क्या करना है, अपने पर्सन के ऊपर बहुत अच्छे तरीके से फोकस करना है। कैसे फोकस करोगे, तो आपको पहले गहरी सांस लेनी है, आंखें बंद करनी है, उसके बाद अपने पर्सन को बहुत ही प्यार से याद करना है, ठीक है? आपको महसूस करना है कि आपके पर्सन आपके पास बैठे हुए हैं या फिर आपकी उनसे बातें हो रही हैं, ठीक है? आपको ये बिल्कुल नहीं सोचना है कि मेरी तो उससे बातें ही नहीं हो रही हैं, ऐसा कुछ भी नहीं सोचना है, ठीक है? और पूरी फोकस होकर के तब ये रीडिंग देखिए। देखो आ, मुझे लगेगा कि हाँ अलग अगर लाइट ज़्यादा हो रही है तो हो सकता है कि मैं जो लाइट जल रहा है वो मैं बंद कर दूँ और सिर्फ अंधेरे में ये रीडिंग होगी, यानी कि सिर्फ कैंडल जलेगा, ठीक है? तो ये मैं आपको बता देती हूँ, ओके? और जिनको भी मुझसे personal reading लेनी है, दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवा सकते हैं। और ब्रेसलेट की भी बुकिंग चल रही है, लेकिन लेकिन सिर्फ अब ये रोज़ क्वार्ट्ज ब्रेसलेट ही अवेलेबल है और बाकी कोई ब्रेसलेट अवेलेबल नहीं है, ठीक है? तो अगर आपको सिर्फ ये ब्रेसलेट लेना है तो आप इसको बाई कर सकते हैं, ठीक? चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। मैं जलाती हूँ कैंडल। आपको क्या करना है, अपने पर्सन को याद करना है। फटाफट करके याद कर लीजिए अपने पर्सन को। चलिए मैंने कैंडल को जला लिया है, ठीक है? आई थिंक लाइट हमारी ठीक है, ज़्यादा नहीं है। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। आपने भी आई होप आपने अपने पर्सन को याद कर लिया होगा। तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। क्या सोच रहे हैं वो?
ओके, सो आपके जो पर्सन है, सबसे पहले तो मुझे यहाँ पे आ, ऐसा ऐसा दिख रहा है जैसे आ, <laughs> ये अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस से कितना ज़्यादा दूर भागने की कोशिश कर रहे हैं, एकदम से दूर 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 भागने की कोशिश की जा रही है यहाँ पे। आ, ये पर्सन I think देखो आ, ये कितना भी दूर भागने की कोशिश कर ले, ये पर्सन कितना भी दूर, ठीक है, आपसे बहुत ज़्यादा दूर ये भागते हैं पर्सन अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशन से, बट फिर भी ये पर्सन भाग नहीं पाते हैं, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पर्सन आपके तरफ न चाहते हुए भी, देखो क्या होता है ना कि अगर यूनिवर्स चाहती है ना तो हमें मिला के ही रहती है, तो वही है कि यूनिवर्स आपको मिला के रखेगी, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन भागने की बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं और ये पर्सन सोच भी रहे हैं कि यार क्या करूँ कि उससे जो है ना अभी फ़िलहाल कुछ टाइम के लिए मैं बातें ना करूँ, क्या ऐसा करूँ कि उससे और मेरी बातें ना हो, कुछ कुछ करूँ ना करूँ, क्या करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। मुझे यहाँ की एनर्जी के अनुसार से ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके जो पर्सन हैं, देखो मैं क्लियर यहाँ पे देख पा रही हूँ कि ये पर्सन आपके रहते हुए, ठीक है, ये किसी और के साथ भी रिलेशनशिप में रह चुके हैं, ठीक है। ये या तो किसी को डेट करते होंगे उस टाइम, कुछ ऐसी एनर्जी है जो कि मुझे यहाँ पे फील हो रही है कि हाँ है, था, ठीक है, उस टाइम। इसी की वजह से आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े हुए होंगे और प्रॉब्लम आई होगी, ठीक। यहाँ की एनर्जी बताती है ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा एक होता है ना जैसे पहले तो गलती कर ली इस पर्सन ने और अब जो है इस पर्सन को अपनी गलती का एहसास भी हो रहा है, लग रहा है कि हाँ गलती यार कर दी, कैसे कर दी, नहीं करना चाहिए था, ये तो गलत किया मैंने, है ना। तो ये वाली फीलिंग्स भी हैं इस पर्सन की। बट ये पर्सन की एनर्जी ऐसी बता रही है जैसे आ, ये पर्सन खुद खुद माफ़ी नहीं मांगना चाहते हैं, ऐसा दिख रहा है। जैसे बहुत ज़्यादा इन्होंने सोचा है, फिर इन्होंने प्लानिंग किया है ना, तो ऐसा मुझे नज़र आ रहा है। ये किसी अपनी फैमिली में से किसी ऐसे पर्सन की हेल्प ले सकते हैं, जैसे कि इनकी मदर हो गई है ना, या फिर इनकी कह सकते हैं ना जैसे कि इनकी मदर हो गई या फिर इनके भाई हो गए, इनकी हेल्प लेने के बारे में जो है ना ये पर्सन सोचते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा ईगो में है अभी भी, फ़िलहाल ईगो में है और ईगो में रहने के कारण से ये पर्सन खुल के बोल नहीं पा रहे हैं कि ये पर्सन चाहते क्या हैं या फिर आपको जो है इस तरीके से ये क्यों कर रहे हैं। हालांकि आपकी एनर्जी दिख रही है कि अगर इस पर्सन ने ऐसा किया है, जैसे कि आपके साथ इस पर्सन ने चीट किया है, तो भी आप इस पर्सन को माफ़ करने को तैयार हो। अभी भी आप वापस इस पर्सन को पाने के लिए तैयार हो। आप चाहते हो कि ये पर्सन बस आपकी ज़िंदगी में आए तो सही, ठीक है। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन के वापस आने का ही इंतज़ार चल रहा है। आपका पूरी तरीके से मैं फोकस देख पा रही हूँ आपके पर्सन के ऊपर। आप आप बहुत सारी टेक्निक का यूज़ कर रहे हो, बहुत ज़्यादा मैं देख पर पा रही हूँ कि एकदम दिख रहा है ना, जैसे आप कहीं ना कहीं किसी किसी की हेल्प ले रहे हो इस पर्सन को पाने के लिए, ठीक है। आप कुछ ऐसा कर रहे हो जिससे लव स्पेल हो गया, मैनिफेस्टेशन हो गया, विजुअलाइजेशन हो गया, या फिर अदर कुछ, ठीक है, जिससे जैसे कि अदर लोगों की हेल्प लेना है ना, जिससे आपका रियूनियन हो जाए, कम से कम बात हो जाए। ऐसे आप तड़प रहे हो, तरस रहे हो इस पर्सन के लिए। लेकिन अभी जो है आपके पर्सन की एनर्जी ऐसी हो चुकी है कि आपके पर्सन आपके ऊपर फोकस नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, आपके ऊपर फोकस नहीं कर रहे हैं और आप जो है आप जो है यही सोच करके परेशान हो रहे हो कि यार ये मेरी ज़िंदगी में आ जाए। और ये पर्सन के दिल में चल रहा है कि ठीक है मैं चलूँगा भी तो काफ़ी वो होता है ना कि हवाइयाँ, है ना, हवाइयाँ बांधना, पुल बांधना, है ना, जिससे होता है ना कि दिखावा करना कि हाँ यार मैं तुमसे अलग रह करके, मैं तुमसे दूर रह करके थोड़ा सा बहुत बहुत अकेलापन फील हो रहा है, बहुत मुझे दुख हो रहा है, बहुत जो है मैं तकलीफ़ में हूँ, ठीक है, ऐसा मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। तो मुझे नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन हैं एकदम से उदास उदास हैं और यही सोच रहे हैं, जैसे कि टेक्निक का यूज़ करना होता है ना, वैसे ही ये पर्सन टेक्निक का यूज़ करते हुए दिख रहे हैं। अभी जो है फ़िलहाल आपको ऑनलाइन चेक करते रहते हैं। ये पर्सन सोच रहे हैं कि अभी आप ऑनलाइन थे कुछ टाइम पहले भी, तो ये पर्सन आपको मैसेज करे या ना करे, कॉल करे या ना करे, या क्या करना चाहिए इस पर्सन को। एक बार स्टेटस के ज़रिए ही बात कर लेनी चाहिए, ऐसा भी थिंकिंग रहा है इस पर्सन का। ऐसा भी इनके दिल में चल रहा था कि चलो एक बार देख लेता हूँ कि क्या कहती है या क्या कहता है वो, ठीक। तो ये क्या कहती है और क्या कहता है कि चक्कर में पड़े हुए हैं और मुझे यहाँ पे ऐसी एनर्जी दिख रही है जैसे कि ये पर्सन कहीं ना कहीं, ठीक है, आपकी चुपके चुपके तस्वीर भी देख रहे हैं। अब अब इस पर्सन को एहसास हो रहा है, अब इस पर्सन को लग रहा है कि आ, मुझे जो है ना अपने ईगो, अपने एटीट्यूड को आ, साइड में रख कर के थोड़ा सा बात करनी चाहिए, क्योंकि अगर ये साइड में रख कर के बात नहीं करेंगे ईगो को, एटीट्यूड को, तो फिर तो इनको पछताना ही पड़ेगा, ठीक है। और पछतावा तो इस तरीके से होगा कि इस पर्सन को लग रहा है जैसे कि रो भी देंगे, ठीक है, ये पर्सन ऐसा मुझे नज़र आ रहा है और ऐसी फीलिंग्स मुझे नज़र आ रही है इस पर्सन की, ऐसी इस पर्सन की एनर्जी दिख रही है जैसे कि ये पर्सन कभी-कभी इनके दिल में चल रहा है कि यार आ, मैंने सच में गलत कर दिया उसके साथ, मुझे अब रियलाइज़ हो रहा है कि मैंने किस तरीके से उसको चोट पहुंचाई, किस तरीके से उसको तकलीफ़ दी और अपने वजह से अपने वजह से उसका दिल तोड़ दिया, ठीक है। यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है, यहाँ पे दिख रहा है कि एनर्जी एनर्जी जो है ना स्टक है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा स्टक है। और ये पर्सन अब अपने फ्यूचर को लेकर के सोचते हुए दिख रहे हैं, यहाँ पे दिख रहा है फ्यूचर को लेकर के सोचते हुए, फ्यूचर को लेकर के बहुत ज़्यादा एक होता है ना कि आ, क्या होगा फ्यूचर में, क्या इसके साथ ही फ्यूचर में आगे बढ़ना है या अपने जो अपना जो अभी एक्स मेरा हुआ है, यानी कि थर्ड पार्टी जो हुआ है, थर्ड पार्टी जो था उसके साथ आगे बढ़ना है, मुझे क्या करना है। तो यहाँ पे इस पर्सन की एनर्जी ऐसी है और इनके दिल में चलता हुआ दिख रहा है जैसे कि देखो ये अभी भी जो है ना लाइक ये अभी भी इनके दिल में है कि चलो ठीक है एक बार इंतज़ार कर लेता हूँ उसी का जिसके साथ अभी इनका ब्रेकअप हुआ है, थर्ड पार्टी के साथ इनका ब्रेकअप हुआ है, उसके साथ जो है ना ये पर्सन वेट कर रहे हैं कि चलो कुछ टाइम में देख लेते हैं कि अगर वो वापस आ जाती है या आ जाता है तो उसके साथ ही कंटिन्यू कर लेते हैं। चूँकि अब वापस जाना और उससे माफ़ी मांगना थोड़ा सा अपने ईगो पे आ जाएगा, ठीक है। तो इनकी फीलिंग्स मुझे ये नज़र आ रही है, इनके दिल में चलता हुआ दिख रहा है। देखो यहाँ पे इस पर्सन को ऐसा भी इनके दिल में चल रहा है कि इन्होंने जो किया है आपके साथ, इनका कर्मा था और इनका कर्मा फिर से इनके पास ही लौट कर के आ गया है, यानी कि इनका कर्मा जो है इन्हीं के पास लौट के आया है।
जैसे कि इन्होंने आपको धोखा दिया वैसे ही इनको भी धोखा मिला, ठीक है, इनको भी तकलीफ़ हुई, इनको भी लगा कि जैसे है ना, हो जाता है ना कि तकलीफ़ें होती हैं और बेचैनी भी होती है, तो वही है, तकलीफ़ें बेचैनी हुई इन इस पर्सन को। यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन कई बार कई बार आजकल, ठीक है, आजकल इनका जो ब्रेकअप हुआ है ना, उसके लिए, उसके वजह से ये पर्सन रोते भी हैं और इनके रोने की वजह मुझे मुझे हंसी आ रही है क्योंकि ऐसा लग रहा है जैसे कि शायद आप आप आपका एक होता ना कि ईश्वर ने आपकी सुन ली है ना, इसकी वजह से इस पर्सन को दर्द और तकलीफ़ मिल रही है, ठीक है, दर्द और तकलीफ़ मिल रही है, यानी कि जैसे को तैसा मिलता है तो है ना, दिल को सुकून मिलता है कि हाँ चलो इसने ऐसा किया था तभी तो इसको ऐसा मिल रहा, और मतलब मिलना भी चाहिए तब तो पता चलेगा कि कितना दर्द होता है, कितनी तकलीफ़ होती है जब कोई धोखा देता है तो, है ना। तो यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि आपके जो पर्सन हैं अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस को कहीं हद तक जो है ज़ाहिर करने से बच रहे हैं अभी फ़िलहाल। इनके फ्रेंड्स भी पूछ रहे हैं कि हाँ भाई तेरा क्या हुआ क्या नहीं हुआ, तो इनकी एनर्जी ऐसी है कि हाँ चल ठीक है, कुछ नहीं, सारी चीज़ें सही हैं, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये वाली एनर्जी जो है ना ये पर्सन दिखा रहे हैं, ठीक है। इनके दिल में चल रहा है कि अरे मैं कैसे कंट्रोल करूँ, कैसे क्या करूँ, मैं चीज़ों को करूँ क्या, है ना। तो ये पर्सन के दिल में ये सारी चीज़ें तो चलती हुई क्लियरली दिख रही हैं, बट मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन आपके लिए, ठीक है, आ, मैं कहूँगी कि अभी आप कॉल वैसे मैसेज मत करना इस पर्सन को, क्योंकि एज अ ऑप्शन ये पर्सन अभी भी आपको देख रहे हैं, as a option, as a option रहना चाहते हो क्या इनकी ज़िंदगी में? नहीं ना, वेट करो, ठीक है। ये बंदा या बंदी जो भी है आपकी होगी तो आपके पास आएगी ही आएगी, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है। और यहाँ की एनर्जी ये भी बता रही है जैसे कि <laughs> ये ये पर्सन I think आप कोई सीरियल देखते हो या कोई फिल्म आपने देखी है साथ में, तो उसके सीन देख करके ये पर्सन याद कर रहे हैं आपको। इनकी इन, इनके दिल में चल रहा है कि आ, फिर से वो दिन लौट आते, फिर से वो घड़ियाँ लौट आती जब हम और आ, तुम आ, होता है ना वो सॉन्ग है ना, मैं और तुम हम हो जाते हैं, तो वो वाली एनर्जी जो है ना आपके पर्सन को भी फील हो रही है कि काश मैं और मेरा पार्टनर भी एक हो जाते हैं, है ना। I think इस पर्सन की कुछ एनर्जी ऐसी भी है जो कि होती है ना कि उदास उदास वाली, सैड सैड वाली, और फिर रियलाइज होता है कि अरे मैंने क्या कर दिया ये, तो वो वाली वो वाली एनर्जी जो है ना आपके पर्सन की है, ठीक है। यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है।
दर्द दिलों के कम हो जाते, मैं और तुम गर हम हो जाते। ये एनर्जी मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है आपके पर्सन की, ठीक है। आपके पर्सन, सॉरी, अब यहाँ पे कैंडल था कि हाँ अब मत करो <laughs> इसलिए चला गया, ठीक। तो यहाँ की एनर्जी बता रही है कि आपके पर्सन के ऊपर निगेटिविटी भी है, ठीक है। निगेटिविटी मतलब कहे तो ब्लैक एनर्जीज वगैरह भी मुझे नज़र आ रही हैं आपके पर्सन के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे ये है। चलिए अब हम candle wax reading करेंगे। इसको मैं साइड कर देती हूँ और जलाती हूँ मैं लाइट। ओके, तो फ्यूचर के लिए हम देखेंगे कि फ्यूचर के बारे में क्या है, ठीक है, इनके दिल में क्या है। फ्यूचर में ये पर्सन एक्सेप्ट करेंगे आपको, नहीं करेंगे, क्या करेंगे, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स। फ्यूचर में authority, choose wisely, new beginning. Okay, तो फाइनली आपको जो है आपके जो पर्सन है फ्यूचर में आने वाले कुछ टाइम में ये पर्सन आपको चूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ की एनर्जी दिख रही है अथॉरिटी का कार्ड। देखो ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा सोचेंगे, काफ़ी ज़्यादा समझेंगे और तब इस पर्सन को फील होगा कि आप आपको जो है ना जस्टिस देना चाहिए। यहाँ ऐसा फील होगा इस पर्सन को कि ये पर्सन ने बहुत गलत किया है और बहुत गलत करने के बाद से, ठीक है, इनको रियलाइजेशन होगा, ठीक। यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि इनको रियलाइजेशन बहुत ज़्यादा होगा और इसीलिए जो है ये पर्सन बहुत ज़्यादा जो है ना फील करेंगे, ठीक है। ये पर्सन काफ़ी कंफ्यूज रहेंगे, यहाँ पे मुझे दिख रहा है। और मुझे काफ़ी ज़्यादा ऐसी भी एनर्जी फील हो रही है जैसे कि आ, देखो मैंने पहले भी कहा ना कि ये पर्सन आपको एज अ ऑप्शन यूज़ करेंगे, ठीक है। तो एज अ ऑप्शन की एनर्जी के अनुसार से दिख रहा है कि आ, ये पर्सन अपने जो अभी इनका ब्रेकअप हुआ है उसको छोड़ करके ये पर्सन आपको कंटिन्यू, आपके साथ कंटिन्यू करने के बारे में सोचेंगे, यानी कि आपके साथ न्यू बिगनिंग करने के बारे में सोचेंगे, ठीक है। मुझे यहाँ की एनर्जी फ़िलहाल तो यही दिख रही है कि आपके साथ ही न्यू बिगनिंग करने के बारे में सोचेंगे, ठीक। तो आप जैसे हो वैसे रहो, आप अपने तरफ से कोई कुछ मत करना, कुछ भी नहीं करना, आप अभी वैसे ही रहो, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है। तो ये रही आपकी रीडिंग, मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.